ख्वाजा शेख है मेरा नाम, प्यार से बाबू भाई बोलते हैं।
जय हो बाबू भाई।
और आपके लिए तो मैं बहुत दिल में बसा हूँ, लेकिन मेरी एक मन थी कि मैंने खुद एक मंदिर बनाया हूँ।
अयोध्या में 22 जनवरी को होने जा रहे श्री राम के भव्य उद्घाटन के साथ ही ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत में रामराज्य स्थापित हो चुका है। लेकिन क्या रामराज्य उस सीमा तक पहुंच चुका है कि अब मुस्लिम्स भी हिंदू बन रहे हैं? सबसे पहले आप ये क्लिप देखिए।
लोगों को लगता है कि हम रिएक्शन में रहते हैं, आप लोगों के हम रिएक्शन में नहीं, हम तो एक्शन में रहते हैं।
जी हाँ, हिंदुओं के गुरु बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के दरबार में ये कोई और नहीं बल्कि मुस्लिम बैठे हैं। पर कैसे, कौन है ये मुस्लिम? क्या ये वही मुस्लिम है जो हिंदुओं की शोभा यात्रा पर पत्थर बरसाते हैं? क्या है इन मुस्लिम्स की सच्चाई? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। जम्मू कश्मीर से लेकर गुजरात तक हमें समय समय पर ऐसे वाकयात देखने को मिले हैं जो बताते हैं कि देश में कट्टरपंथियों की कमी नहीं है। जैसे बरेली के बिरादरी में नजर आ रही है भीड़, जहां कांवड़ियों पर मुस्लिम समुदाय द्वारा पत्थर बरसाए गए। जैसे ये क्लिप जो गुजरात से खूब सुर्खियां बटोर रही हैं, जब बड़ोदरा में एक मस्जिद के सामने से होकर गुजर रही हिंदुओं की शोभा यात्रा पर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने पत्थर बरसाने शुरू कर दिए, जो वीडियो में साफ देखा जा सकता है। ऐसे ही जम्मू कश्मीर के इतिहास को उठाएं तो पता चलता है कि मुस्लिम्स वो कट्टरपंथी हैं जो सेकुलरिज्म की माला का जाप चौबीसों घंटे करते हैं और ऐसे में बाबा बागेश्वर के दरबार में पहुंचे ये मुस्लिम्स सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि ये चमत्कार हुआ कैसे। इस चमत्कार को समझने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल दोस्तों, इस्लाम में भी कई समुदाय होते हैं, जैसे शिया, सुन्नी, सूफी, अहमदिया वगैरह। इन्हीं में से एक समुदाय है बोहरा समुदाय, जिन्हें सभी मुस्लिमों में सबसे ज्यादा सफल और ये बिजनेस व्यवसाय से जुड़े हुए माने जाते हैं। ये बेहद ही नम्र स्वभाव के होते हैं, जो कट्टरपंथियों से अपनी अपनी बहन बेटियों, महिलाओं को भी पूरी आजादी देते हैं ताकि वो अपनी जिंदगी को खुले विचारों के साथ जी सके। एक नजर जरा बाबू भाई पर भी डाल लीजिए,
ख्वाजा शेख है मेरा नाम, प्यार से बाबू भाई बोलते हैं। और आपके लिए तो मैं बहुत दिल में बसा हूँ,
लेकिन आपका पर्चा ना खोले, आप भी कम नहीं हो।
अब मैं तो।
जो बागेश्वर धाम सरकार के दरबार में अपनी पर्ची निकलवाने पहुंचे हैं। जरा अब इस क्लिप को देखिए।
पहला वीडियो तो आप समझ ही चुके होंगे कि बाबा बागेश्वर धाम के दरबार का है। बात अगर दूसरे वीडियो क्लिप की करें तो ये गुरु महाराज सूरजकुंड धाम का है। आमतौर पर गुरु महाराज सूरजकुंड के दरबार में हिंदुओं की कतार देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ हमें बोहरा मुस्लिम्स देखने को मिल रहे हैं, जो बारी बारी से अपनी समस्याएं लेकर गुरु का आशीर्वाद लेने के लिए न सिर्फ आगे आ रहे हैं बल्कि हाथ जोड़कर उन्हें नमन भी कर रहे हैं। लेकिन बोहरा समुदाय से जुड़े मुस्लिम का ये काम कट्टरपंथियों को रास नहीं आ रहा, इसलिए बीते कुछ समय से इन क्लिप्स को लेकर काफी खींचतान हमें सोशल मीडिया के गलियारों में देखने को मिल रही है। इन क्लिप्स पर रिएक्शन देते हुए कुछ कट्टरपंथियों ने लिखा कि झुकना मना नहीं है, लेकिन इतना भी ना झुको कि allah तुम्हें माफ ना करे। दूसरे मैसेज में लिखा है कि भाईचारा इतना भी ना करो कि allah माफ ना करे, allah के सिवाय कोई इबादत के लायक नहीं। तीसरे लिखते हैं कि allah इनको हिदायत दे। यानी आप समझ सकते हैं कि कट्टरपंथियों को अपने ही भाई बंधुओं को आ हिंदू या हिंदू धर्म के प्रति झुकना रास नहीं आ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं कट्टरपंथियों को बचपन से एक चीज सिखाई जाती है कि अपना धर्म सर्वश्रेष्ठ है और सामने वाला तुच्छ, इसलिए पत्थर उठाओ और दे मारो। खैर, बात अगर बोहरा समुदाय की करें तो दोस्तों इन्हें आप शुरू से ही कट्टरपंथियों से अलग हिंदू भाईचारे में लीन और सनातन के प्रति श्रद्धा का भाव रखते हुए देखेंगे। जिस तरह सनातन धर्म और इससे जुड़े लोग हर धर्म का सम्मान करते हैं, उसी तरह से बोहरा मुस्लिम्स भी हिंदुओं का सम्मान करते हैं। यकीन ना हो तो एक नजर इस क्लिप पर भी डाल लीजिए।
भाव हमारे सीतामऊ की जमीन पर बागेश्वर जी धाम पधारे हैं, हम इनका स्वागत करते हैं। गुरु कोई से भी हो, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, गुरु गुरु ही रहते हैं।
इनकी बातें सुनकर आप समझ गए होंगे कि बाबा बागेश्वर धाम के अपने सरजमी पर आते ही ये कितने खुश हैं। शायद यही वोहरा समुदाय की पहचान है कि हिंदुओं की शोभा यात्राओं पर पत्थर नहीं फूल बरसाते हैं। bohra community से जुड़े लोग दोस्तों हिंदू धर्म का सिर्फ पालन ही नहीं करते, बल्कि ये तो हिंदू त्योहारों का भी भव्यता के साथ सेलिब्रेशन करते हैं। किसी ना किसी धर्म गुरु के दरबार में बोहरा समुदाय के हिंदू जुड़ते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि आम मुस्लिम से थोड़ा अलग होते हैं और सुन्नी बोहरा इस्लामिक कानून को मानते हैं और व्यापार से जुड़े होते हैं। सफेद पोशाक, सर पर टोपी इनकी पहचान है और ये आज के समय में 40 से भी ज्यादा देशों में बसे हुए हैं। बोहरा समुदाय में धर्म गुरुओं को सायदाना कहा जाता है और ये फातिमी इमामों से जुड़े हुए हैं, जिन्हें पैगंबर मोहम्मद का वंशज माना जाता है। कहते हैं कि इन्होंने 10वीं से 12वीं शताब्दी तक पश्चिम में उत्तरी अफ्रीका से लेकर पूर्व में पाकिस्तान तक इस्लामी दुनिया के ज्यादातर हिस्सों पर राज किया था। बोहरा समुदाय के लोग अपने समुदाय को लेकर सबसे ज्यादा पारंपरिक माने जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि अपनी बहन बेटियों की शादी किसी दूसरे समुदाय में नहीं करते। इनका मानना है कि ऐसा करके वो अपने ही समुदाय की गिरावट का कारण बनेंगे, इसलिए बोहरा लड़कियों की शादी बोहरा समुदाय के लड़कों से ही करवाई जाती है।
Bohra community से जुड़ी सबसे अच्छी बात यह है कि ये लोग इस्लामिक परंपराओं को तो शिद्दत से फॉलो करते ही हैं, साथ ही हिंदू परंपराओं का भी पूरा सम्मान करते हैं और उन्हें भी साथ साथ लेकर चलते हैं। आज बोहरा लोगों का प्रभाव आप भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका जैसे बड़े देशों में भी देख सकते हैं, जहां कई बोहरा कम्युनिटी से जुड़ी महिलाएं आज न सिर्फ बिजनेस चला रही हैं बल्कि कई दिग्गज कंपनियों में हिस्सेदारी भी रखती हैं। बाहरी देशों में कई बोहरा महिलाएं आज वकील, डॉक्टर, टीचर, नेता भी बन चुकी हैं, जो ये दर्शाता है कि कट्टरपंथियों से दूर बोहरा समुदाय के लोग अपनी बहन बेटियों को हर तरह की आज़ादी देते हैं ताकि वो अपनी जिंदगी को खोलकर जी सके। बात अगर प्राचीन समय में बोहरा समुदाय के अस्तित्व की करें तो दोस्तों ऐतिहासिक पन्नों को खंगालने पर पता चलता है कि बोहरा कम्युनिटी कभी नागर ब्राह्मण हुआ करती थी। जी हाँ दोस्तों, भारतीय इतिहास में इस बात का जिक्र है कि बोहरा समुदाय के लोग प्राचीन समय में नागर ब्राह्मण हुआ करते थे, लेकिन ये तो आप सभी जानते हैं कि भारत की सरजमी पर मुस्लिम आक्रांताओं ने आकर किस कदर तबाही मचाई थी। उन्होंने धर्म परिवर्तन का गंदा खेल भी खेला था, जिसकी चपेट में ना जाने कितने ही हिंदू ब्राह्मणों को लपेट लिया गया था। माना जाता है कि ऐसे ही कुछ कारणों के चलते बोहरा समुदाय ने भी हिंदू धर्म को छोड़ इस्लाम को कबूल कर लिया था, जबकि कुछ इतिहासकारों के मुताबिक व्यवसाय से जुड़े होने की वजह से इन्होंने नागर ब्राह्मण की जगह मुस्लिम बनना स्वीकार किया। यही कारण है कि आज ये मुस्लिम्स हैं, लेकिन प्राचीन शैली कहीं ना कहीं बोहरा समुदाय में आज भी, भी देखने को मिलती है, क्योंकि एक तरफ तो दुनिया भर के मुस्लिम्स जो हिंदुओं को नीचा दिखाने, उनके धर्म को गिराने की फिराक में लगे रहते हैं, अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ बताते हैं, वहीं बोहरा समुदाय के लोग हैं जो न सिर्फ हिंदू धर्म गुरुओं की सभाओं में जाते हैं बल्कि फूल मालाओं को लेकर उनका स्वागत भी करते हैं और सनातन संस्कृति का सम्मान भी करते हैं। खास बात यह है कि आज भी इस्लामिक परंपराओं के साथ हिंदू परंपराओं को दिल में लिए रहते हैं और सनातन संस्कृति का पालन भी करते हैं। आप बोहरा मुस्लिम्स को हिंदू त्योहारों को भी मनाते हुए देखेंगे। एक और खास बात जो प्राचीन नागर ब्राह्मण हैं और आज के बोहरा मुस्लिम के बीच संबंध स्थापित करती है, वो है कई ब्राह्मणों का सरनेम। दरअसल हिंदू धर्म से जुड़े कई ब्राह्मण आज भी बोहरा सरनेम का इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ दोस्तों, और ये जाहिर करता है कि हाँ, बोहरा समुदाय कभी नागर ब्राह्मण हुआ करता था, कट्टरपंथियों के बहकावे में आ गए या परिस्थितियों की भेंट चढ़ गए जो इन्हें इस्लाम धर्म कबूल करना पड़ा। लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि दुनिया भर से मुस्लिम समुदाय घर वापसी कर सकता है, मतलब इस्लाम को छोड़ वापस हिंदू धर्म को अपना सकता है। इनके दिलों में हिंदू धर्म, सनातन कल्चर के प्रति इतना प्यार है कि अब ये इस्लाम को छोड़कर वापस हिंदू धर्म अपनाने पर विचार कर रहे हैं। ये खबर सुनते ही कट्टरपंथियों के तो होश उड़ गए हैं। भारत में कुल बोहरा समुदाय की बात करें तो इनकी संख्या 40 लाख से ज्यादा की है, यानी अगर इन्होंने सनातन धर्म अपनाया तो एक साथ 40 लाख मुस्लिम हिंदू बन जाएंगे। पर दोस्तों, धर्म चाहे जो भी हो, सबसे बड़ा धर्म तो इंसानियत है। कोई धर्म बड़ा या छोटा नहीं, कोई धर्म ऊंचा या नीचा नहीं, बस ऊंच नीच का फर्क इंसानी सोच में है। जब ऊपर वाले ने इंसान बनाया तो किसी तरह का कोई फर्क नहीं किया। वो ये नहीं कहकर भेजता कि तुम हिंदू हो, तुम मुस्लिम हो या फिर ईसाई हो, सिर्फ उन्हें एक ही नाम देता है इंसान। तो जब बनाने वाले ने फर्क नहीं किया तो हम कौन होते हैं? आखिर क्यों अपने धर्म को बड़ा बनाने के चक्कर में हम दूसरे धर्मों पर लाठी चलाते हैं या पत्थर या ईंट बरसाते हैं? क्या इससे हमारा धर्म या हम बड़े होते हैं? शायद नहीं, बल्कि इससे न सिर्फ एक धर्म की तौहीन होती है बल्कि इंसानियत भी शर्मसार होती है और बनाने वाला भी सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या ये मेरी ही संतान है। इसलिए दोस्तों, अपने धर्म को नहीं अपने आप को ऊंचाई पर बनाइए, क्योंकि हर धर्म अच्छा है। और हाँ, किसी के आगे सर झुकाने से या किसी का सम्मान करने से इंसान छोटा नहीं बल्कि सम्मान से परिपूर्ण हो जाता है। खैर, आपका इन बोहरा मुस्लिम्स के बारे में क्या ख्याल है? आपको क्या लगता है बोहरा मुस्लिम्स घर वापसी करेंगे? कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।